Wow, आज मेरी नया फ़ोन आ गया है और ये है iphone 14। Wow, मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ। Hello friend, good morning. Suchita Bharati official में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अभी सुबह के सात बज चुके हैं और मैं सोकर जग गई हूँ। जगने के बाद मेरा पहला काम होता है बेड ठीक करना, जो कि मैं कर ली हूँ। और ये देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। इसके बाद मैं चली गई थी नींबू पानी बनाने के लिए और यहाँ पर मैं आ गई हूँ लेकर नींबू पानी शहद। और इसमें मैं डाली हूँ गुनगुना पानी, साथ में एक टेबल स्पून शहद और हाफ टेबल स्पून नींबू का जूस, जो कि सुबह के टाइम में पीने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और ये पीने में भी अच्छा लगता है और सुबह के टाइम में ये पीने से बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप लोग भी इसे डेली लाइफ में ज़रूर यूज कीजिए और ये बहुत मतलब कि सस्ता चीज़ है, बहुत महंगा भी नहीं है और इसे पीने से मतलब बॉडी स्वस्थ रहता है। नींबू पानी सब पीने के बाद मैं चली गई थी योगा करने के लिए और आज मैं बाहर में ही योगा की थी क्योंकि बाहर का मौसम बहुत अच्छा हो रखा था, थोड़ा-थोड़ा हवा चल रही थी और साथ ही में मतलब कि मौसम बहुत अच्छा था और सुबह का मौसम तो ऑलरेडी बहुत अच्छा रहता है, तो इसलिए मैं सोची आज बाहर में ही योगा करती हूँ। और बाहर में योगा करने में अच्छा भी लगता है कि आपको मतलब प्राकृतिक में हाँ, मतलब कि योगा सब करना भी चाहिए अगर आपके पास पॉसिबल हो तो, नहीं पॉसिबल हो तो घर में भी कर सकते हैं। और योगा करने के साथ साथ आप मैं आपको गार्डन दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गार्डन में कितना अच्छा मतलब फूल सब खिला हुआ है और ये हम लोग के यहाँ अड़हुल का फूल बोला जाता है। आप लोग के यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बागान में सॉरी मेरी छोटी सी बगीचा में मतलब केला भी लगा हुआ है और दो ही पेड़ बड़ा है केला का और दोनों में अभी फल लगा हुआ है। एक मतलब पहले निकला था फल, एक अभी निकला हुआ है। और देख सकते हैं कितना बड़ा केला लगा हुआ है, मतलब देख के बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। मतलब इस तरह से जब आप कुछ करते हो और उसमें भी शहर में करते हो और आप सक्सेस हो जाते हो करने में, तो रियल में बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। मैं मतलब जब भी दिन में देखती हूँ या फिर कभी भी देखती हूँ केला सबको, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और साथ ही मेरी योगा हो गई है कंप्लीट। और योगा डेली करनी चाहिए क्योंकि हम मतलब पूरा दिन इतना काम करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अपने बॉडी के लिए कुछ भी नहीं करते हैं। तो इसके लिए कम से कम योगा करें। और यहाँ पर मैं दिखा रही थी केला, और ये केला रियल में बहुत बड़ा निकला हुआ है इस बार। और इसके बाद मैं चली गई थी फल कर, कट करने के लिए। और आज मैं थोड़ा सा डिज़ाइन बनाई हूँ दिल वाला, और ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा था और ये मतलब मन ही नहीं कर रहा था कि इसमें से कुछ खाऊं। तो फिर मैं स्पून से इस तरह से बेदाना निकाली और इसको खा के और फिर से इसको ठीक कर रही थी क्योंकि ना मतलब देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। और फिर से ठीक करने का फिर से अच्छा लगने लगा।
इसके बाद मैं खाई थी इसमें से नाका मतलब साइड साइड से उस वैसा सामान उठा रहे थे जिससे कि फिर से वो ठीक हो पाए। लेकिन लास्टली तो खाना ही था पूरा, लेकिन अच्छा लग रहा था खाकर। इसके बाद मैं आज ब्रेकफास्ट में कुछ बनाई नहीं थी क्योंकि संडे था तो थोड़ा सा मतलब लेट से जगी भी थी तो सोची कॉर्नफ्लेक्स ही खा लेती हूँ। तो इसके लिए मैं दूध ली हूँ और ये फ्रिज का ठंडा दूध है। ठंडा दूध में कॉर्नफ्लेक्स खाने से बहुत अच्छा लगता है और इसका क्रंचीनेस मतलब कि रहता ही है, वो सॉफ्ट नहीं होता है। गर्म दूध में जब आप ऐड करेंगे कॉर्नफ्लेक्स तो फिर वो सॉफ्ट हो जाता है, वो उतना टेस्टी नहीं लगता है। लेकिन ठंडा दूध में खाने से ये बहुत अच्छा लगता है। और सुबह के टाइम में इस तरह से मिल जाए ब्रेकफास्ट तो रियल में मतलब बिना मेहनत का मिल जाए तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। और इसमें मतलब मैदा सब है भी नहीं, कॉर्न मतलब कॉर्न का है और कॉर्न मतलब मकई का है, तो फिर ये हेल्दी भी होता है। और आज का ब्रेकफास्ट मेरी यही थी। इसके बाद मैं चली गई थी ब्रेकफास्ट सब करने के बाद नहाने, और नहा कर फिर मैं लंच बनाई थी। और लंच में आज है दाल चावल सूरन की और मतलब भरता या चटनी बोल सकते हैं, आलू का तरुआ जिसे मिथिला में तरुआ बोला जाता है, बाहर में पकौड़ा बोला जाता है। और सैलड में मैं आज कुछ नहीं ली हूँ, बस प्याज ली हूँ। और मतलब सूरन की जो सूरन या ओल जिसे बोलते हैं उसकी चटनी या फिर भरता खाने में बहुत अच्छा लगता है। और ये मतलब बहुत आसान तरीके से बन भी जाता है। तो इसका रेसिपी मैं आज ही अपने किचन वाला चैनल पे अपलोड करूँगी जिसका नाम है सुचिता मैथिल किचन। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा रेसिपी है और बहुत मतलब खाने में भी मज़ा आएगा। इसके बाद लंच सब करने के बाद मेरी एक पार्सल आ गई थी मोबाइल का। और आईफोन जब आप लेते हैं ना तो जो आता है देने के लिए भैया वो खोल कर आपको देते हैं। और मतलब फ़्लिपकार्ट या अमेजन से मैसेज भी आता है कि आप पहले चेक कर ले, इसके बाद ही आप मोबाइल को रिसीव करें या फिर ओटीपी दे। तो फिर मेरा मोबाइल मतलब सही था तो फिर मैं लेकर आ गई रूम में। और ये देखिए iphone 14, मतलब देख के ना 14 बहुत मतलब अच्छा लग रहा था और लग रहा था यार कुछ अपने पास भी आ गया। मतलब पहले का मोबाइल और इस मोबाइल में बहुत अंतर था। मतलब देख देख के इतनी ज़्यादा खुशी मिल रही थी कि क्या ही बताऊँ। मतलब जितना मैं, मैं मतलब खोल रही थी उतना ज़्यादा एक्साइटेड हो रही थी कि इसके बाद क्या करना है, इसके बाद क्या करना है। इस तरह से जब मैं हटाई तो वाह, इसका मतलब मुझे ब्लैक कलर ही चाहिए था, मतलब मिडनाइट कलर था ये और बहुत अच्छा लग रहा था। क्या मतलब कि वीडियो से रियल में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था देखने में। और अपने हाथ में मतलब iphone 14 है तो मतलब और क्या चाहिए आदमी को, बहुत ज़्यादा खुशी मिली थी। और साथ ही मैं इसको ऑन कर रही थी और ऑन करने के बाद देख सकते हैं हेलो <laughs> मतलब बहुत खुशी मिली थी, क्या ही बताओ। और आज तो काफ़ी सारा पार्सल आया हुआ था। इसके बाद मैं इसमें मतलब सेल्फी ले रही थी और इसका सेल्फी देख सकते हैं कितना अच्छा था। मतलब जितना आप रियल मतलब होता है ना फ़ोटो को कितना हूँ जूम कीजिए फ़ोटो फटता नहीं है और बहुत अच्छा लगा। साथ ही में मतलब मैं दिखा रही थी कि इसमें क्या सब आया हुआ है। तो इसमें आया हुआ है सिर्फ वायर जिससे मतलब चार्ज करते हैं आप, और पिन आया हुआ था जिससे मतलब कि आप खोलकर जो सिम कार्ड सब लगाते हैं, इसमें एक सिम लगता है, तो उसी का पिन आया हुआ था और बहुत अच्छा था। इसमें मतलब चार्जिंग का नहीं रहता है, आपको अलग से लेना पड़ता है इसमें। इसके बाद मेरी आ गई थी दूसरी पार्सल और इसे अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। तो इसे मैं अनबॉक्स कर रही थी और मैं खुश हो रही थी कि आज तो पार्सल ही पार्सल आ रहा है, क्या बात है। <laughs> और इसमें था क्रीम मेरी जो एन टू फाइव है क्रीम, और साथ ही में है लैक्मे का आइकॉनिक काजल। ये 24 आवर तक लगा रहता है, इसमें तो वही लिखा हुआ है, तो मैं सोची एक मंगवा लेती हूँ। साथ ही में एक था गंजी, और ये देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, वाह। <laughs> मैं मतलब जितना सामान मैं मंगाई थी लगता है सब आज ही आ जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। कुछ सामान आया, कुछ मतलब कि कल भी आएगा। और एक और पार्सल आ गया, जैसे ही अनबॉक्स मैं की कि बाहर में एक और पार्सल आ गया। और ये देख सकते हैं इसमें मैं देखती हूँ कि क्या आया हुआ है, क्योंकि मैं ना अभी पाँच छः ऑर्डर की थी, तो जो जो आ रहा है रिसीव करती जा रही हूँ और उसका अनबॉक्सिंग भी कर रही हूँ। तो इसमें आ गया है तेल, मतलब नवरत्न तेल है। और ये क्या होता है ना, सर दर्द सब होता है तो आप इससे मालिश कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इसके बाद मोबाइल की खुशी में मैं चली गई थी शाम में टेम्पर ग्लास लगाने, उधर से ही चली गई थी पानी पूरी खाने के लिए। और आज रियल में खाकर बहुत मज़ा आया पानी पूरी, क्योंकि वहाँ पर ना बहुत कम भीड़ थी। संडे को ऐसा कभी नहीं होता है कि यहाँ पर भीड़ ना हो। पानी पूरी सब खाने के बाद मैं आ गई थी रूम पे, थोड़ा देर फील्ड पे घूमने के बाद, और फिर मैं बनाई थी रात का डिनर, जिसमें मैं बनाई हूँ आलू पालक की सब्जी, दूध और ये है रोटी। मतलब पालक की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा मसाला नहीं है इसमें, सिंपल वाला ही बनाई हूँ और खाने में बहुत मज़ा आया, क्योंकि अभी ना पालक नया है ना, तो फिर नया खाने में, नया सब्ज़ी कोई भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। और मुझे लगता है कि इस साल मैं फ़र्स्ट टाइम ही बनाई हूँ और बहुत अच्छा लगा खाने में। खा डिनर मैं जनरली सिंपल ही रखती हूँ और बाहर से खा कर आए थे तो उतना भूख भी नहीं था। और फाइनली हम लोग की रात की डिनर हो चुकी है। अब मेरी काम है वीडियो एडिट करना, तो मैं अभी इस चैनल का भी वीडियो एडिट करूँगी और मेरी एक और चैनल है सुचेता मैथिल किचन, तो मैं उसका भी वीडियो एडिट करूँगी। और अ, मतलब कि आज का वीडियो है उसमें सूरन या फिर ओल की चटनी, जिसका मैं वीडियो एडिट करूँगी। और कल आएगा ये रेसिपी, जो कि बहुत सिंपल रेसिपी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये रेसिपी जो है कल दोपहर एक बजे अपलोड होगा, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और आज का ब्लॉग मैं यहीं पिंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में।